हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें STV HaryanaNews.
103 दिनों से लगातार आंदोलन जारी है और आज महिला दिवस के मौके पर आंदोलन की कमान संभालेंगी महिलाएँ। आज मनाया जाएगा महिला किसान दिवस। महिलाओं को दी जाएगी आंदोलन की कमान। आंदोलन में महिलाएँ करेंगी मंच का संचालन। आंदोलन के बीच महिलाओं की बड़ी भूमिका देखने को मिली है, लेकिन आज चूँकि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है इसलिए महिलाओं को तवज्जो दी जा रही है और आज किसान आंदोलन में मंच का संचालन भी महिलाएँ करती हुई नजर आएँगी। एक तरफ विधानसभा में महिला विधायक आज विधानसभा का संचालन करेंगी, तो वहीं किसान आंदोलन में भी महिलाओं को आज कमान सौंपी जाएगी। और इस खबर पर हमारे सहयोगी लाजपत हमारे साथ जुड़ गए हैं, सीधा उनका रुख करेंगे। लाजपत, अगर बात करें सिंघू बॉर्डर की, आ, क्या कुछ कार्यक्रम आज आयोजित होने वाले हैं महिला दिवस के मौके पर?
जी बिल्कुल, देखिए सिंघू बॉर्डर पर काफी लंबा समय हो चुका है, 100 दिन से अधिक जो समय हो चुका है किसान आंदोलन को लेकर। आज महिला दिवस जो मनाया जाएगा और जो आंदोलन है पूरा का पूरा आंदोलन आज महिलाओं के हाथ में रहने वाला है। अ, किसी भी तरह की योजना को लेकर जो जैसे कि मंच को लेकर महिलाएँ रहेंगी, अ, जो स्टेज, अ, जो है साथ में जो महिलाएँ बैठी रहेंगी और जो भी रणनीति बनेगी आज महिलाओं के हाथ में रहेगी, क्योंकि महिलाएँ जो है, अ, काफी, अ, बात करें तो हरियाणा की या पंजाब की अलग-अलग स्टेट की महिलाएँ आज बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगी और अगली रणनीति बनाती हुई नजर आएँगी, क्योंकि दिल्ली की दहलीज पर बैठी हुए जो धरने पर किसान हैं आज महिलाओं के हाथ में बागडोर रहने वाली है। जी।
महिलाओं के हाथों में कमान सौंपी जा रही है और सबसे बड़ी बात इस पूरे आंदोलन में यह भी देखने को मिली कि महिलाओं ने बढ़ चढ़कर भूमिका अदा की है, चाहे वो ट्रैक्टर यात्रा हो, चाहे आ, कोई भी आयोजन हो किसानों का, महिला किसान बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती हुई किसान आंदोलन में नजर आई हैं।
जी बिल्कुल, देखिए अगर बात करें तो 100 दिन का जो समय हुआ है उसमें लेकर लंगर या कोई भी सेवा जो महिलाओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। और आज खास ये बात रहने वाली है कि जो आज पूरा का चोरा जो पूरा सिंघू बॉर्डर है जो कि 10 किलोमीटर का जो दायरा है पूरा का पूरा जो है आज महिलाओं के हाथ में है। और क्योंकि महिला जो आज हरियाणा की भी पहुंचेंगी, पंजाब की भी, अलग-अलग स्टेट की जो महिलाएँ पहुंचेंगी, पूरा का पूरा जो धरना है 10 किलोमीटर का जो दायरा है वो महिलाओं के हाथ में रहने वाला है। और अगली रणनीति बनाती हुई नजर आएँगी, क्योंकि अगली रणनीति क्या है वो, अ, आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि लगातार जैसे जैसे किसान आंदोलन आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे रणनीति बनती हुई नजर आ रही है। जी नंदिनी।
जी बिल्कुल, तो लाजपत जाहिर तौर पर आज अब महिलाएँ संचालित करते हुए नजर आएँगी मंच को भी और पूरे आंदोलन को, तो वाकई ये तस्वीर बेहद दिलचस्प होगी लाजपत। लेकिन जिस तरीके से आंदोलन आगे बढ़ रहा है, अब चूँकि महिला दिवस से हटके आंदोलन की बात कर लेते हैं, अब किस तरीके से आंदोलन आगे जाता हुआ नजर आ रहा है, क्या कुछ रणनीति आगे किसानों ने बनाई है?
जी बिल्कुल, अगर अगली रणनीति की बात करें तो जो 40 लोग हैं, जो जत्थाबंदी है, जो गुप्त बैठक रखते हैं, इसके अलावा जो किसान है वो मंच के पे भी भाषण देते हैं और जो किसान है वो नीचे जमीन पर बैठकर बातचीत करते हैं, तो लंबा एक दौर चलता है और जो गुप्त बैठक रखते हैं वहीं से रणनीति बनती है। लगातार जो गुप्त बैठक होती है उसमें 40 लोग शामिल होते हैं, वो अगली रणनीति बनाते हैं और मंच है वो अलग से चलता है। तो ऐसे में जो 10 किलोमीटर का दायरा है, हरियाणा के भी लोग उसमें शामिल हैं, पंजाब के भी लोग शामिल हैं और जो दिन का समय रहता है वो जो आसपास के लोग हैं, जो किसान हैं, वो पहुंचते हैं और जो रात को ठहरने की भी पूरी व्यवस्थाएं दिखाई दे रही हैं। जी
जी बिल्कुल, और गर्मियों का भी मौसम आ रहा है लाजपत, ऐसे में किस तरीके के इंतजामात यहाँ पर गर्मियों के मद्देनजर अब देखने को मिलने लगे हैं?
जी बिल्कुल, देखिए जैसे जैसे क्योंकि सर्दी का समय जो है वो किसानों ने काटा हुआ और अब गर्मी का समय जो नजदीक आ रहा है, तो जो ट्रैक्टर ट्रॉलियां हैं, ट्रॉलियों में आ, आशियाने बनाने शुरू कर दिए हैं जिसमें एसी लगाए गए हैं और जो झुग्गी हैं वो भी बनाई गई हैं। झुग्गियां जो है, जो किसान की खेतों में खड़े होते हैं, जो फसल जिनके अवशेष बचते हैं उनकी उनकी टाटियां बनाई जाती हैं, जैसे कि खेतों में बनाई जाती है, उनका आशियाना बनाया जा रहा है और जो अन्य जगह जो है झोपड़ियां बनाई जा रही हैं उनमें कूलर लगाए जा रहे हैं।
जी
तो ऐसे में जो लंबी रणनीति है, किसान किसी भी तरह पीछे हटने वाले नहीं है।
बिल्कुल जी, यानी कुल मिलाकर किसान जो है वो मेंटली रेडी हैं इस चीज के लिए कि आंदोलन जो है वो कब तक चलेगा, लेकिन जब तक चलेगा लंबा ही चलेगा।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया लाजपत आपका तमाम जानकारी के लिए। हमारे साथ हमारे सहयोगी रमाकांत जुड़ चुके हैं, सीधा उनका रुख कर लेते हैं। रमाकांत, आज महिला दिवस है और ऐसे में किसान आंदोलन के बीच भी महिला किसानों को यहाँ पर तवज्जो आज दी जाएगी। ऐसे में किस तरीके की प्लानिंग, किस तरीके का कार्यक्रम आज आयोजित होने वाला है तमाम उन बॉर्डर्स पर, तमाम उन आंदोलन स्थलों पर जहां किसान बैठे हुए हैं? रमाकांत, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? चलिए एक बार फिर से कोशिश करेंगे रमाकांत से बात करने की। तो आज जो है किसान आंदोलन के बीच चाहे सिंघू बॉर्डर हो, टीकरी बॉर्डर हो या ढासा बॉर्डर हो, तमाम बॉर्डर्स पर जहां किसान बैठे हुए हैं वहां पर आज महिलाओं की भूमिका ज्यादा नजर आएगी। महिलाएं आज मंच का जो है संचालन करती हुई नजर आएंगी, महिलाएं जो है आज कार्यक्रम करती हुई नजर आएंगी। और किसान आंदोलन में महिलाओं की जिस तरीके की भूमिका रही है, जाहिर तौर पर जो ग्रामीण अंचल की महिलाएं हैं उनकी इस तरीके की तस्वीर को देखकर वाकई गर्व महसूस होता है कि इस तरीके से आंदोलन को बढ़ चढ़कर आगे बढ़ाने में महिलाओं ने एक बड़ी भूमिका निभाई है। और आज महिला दिवस है तो ऐसे में इन तमाम महिलाओं को सम्मान के तौर पर मंच सौंपा जाएगा। आज महिलाएं ही मंच को संभालेंगी, महिलाएं ही आंदोलन को संभालेंगी। न सिर्फ कृषि आंदोलन के बीच बल्कि आज विधानसभा में भी महिलाओं को तवज्जो दी जाएगी। महिला विधायक आज विधानसभा को संचालित करती हुई नजर आएंगी।
और इस खबर पर अब हमारे साथ हमारे सहयोगी अनूप कुंडू हिसार से जुड़ चुके, सीधा उनका रुख करेंगे। अनूप, महिला दिवस के मौके पर क्या जानकारी, क्या कुछ कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं किसान आंदोलन के बीच?
नंदनी जी, सर्वप्रथम तो Haryana News और हमारी तरफ से समस्त महिला जाति को, मातृशक्ति को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसके बाद अगर हम बात करें आज के कार्यक्रम की तो बहुत सारी महिलाएं आज गांव से जो है दिल्ली बॉर्डर के लिए पहुंच चुकी है और वहां पर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस आज किसान आंदोलन के साथ मिलकर वो कंधे से कंधा मिलाकर किसानों के साथ मनाने जा रही है और एक बहुत बड़ा कार्यक्रम आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के उपलक्ष्य में वहां पर किया जा रहा है। जी नंदनी।
जी बिल्कुल अनूप, इसके अलावा देखिए ये लगातार मैं हमारे तमाम जो और सहयोगी जुड़े उनसे भी मैंने चर्चा की इस बात पर और आपसे भी करना चाहूंगी कि जिस तरीके की भूमिका महिलाओं की रही और मुख्य तौर पर आंदोलन में ग्रामीण अंचल की महिलाएं और बेटियां जिस तरीके से आगे आई, वाकई अब नजर आता है कि पहले के वक्त में और आज के वक्त में एक बड़ा बदलाव है। अब बेटियां कंधे से कंधा मिलाकर चल रही हैं, इसका एक बड़ा उदाहरण देखने को मिला इस आंदोलन में।
हाँ जी बिल्कुल नंदिनी जी, बड़ा वाजिब सवाल है आपका और इस पे मैं जरूर ये जानकारी देना चाहूंगा कि महिला सशक्तिकरण बहुत अपने आप में एक मायने रखता है। और अगर कि पहले किसान आंदोलन की बात कर ली जाए तो ऐसी महिलाएं चाहे वो ट्रैक्टर लेकर के अपने गांव से दिल्ली तक पहुंची हो या फिर वहां पर लंगर बनाने की बात हो, पुरुषों के साथ उनके कंधे से कंधा मिलाकर प्रदर्शन की बात हो, तो कहीं भी पीछे नहीं रही। और उसका एक जीता जाता उदाहरण आप भी हैं जो आज टीवी के माध्यम से लोगों को जागृत कर रही हैं। तो इस प्रकार से महिलाएं हम कह सकते हैं किसी क्षेत्र में पीछे नहीं है और ये देश की एक तरक्की का बहुत बड़ा उदाहरण माना जा सकता है कि जिस देश में महिलाओं को सम्मान दर्जा दिया जा रहा हो, सम्मान दिया जाता हो, उनकी बात को तवज्जो दी जाती हो, तो वो देश भी तरक्की करता है। जी।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अनूप आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और वाकई एक बड़ा अच्छा संदेश आपने महिला दिवस के मौके पर दिया। और एक महिला होने के नाते मैं भी महसूस करती हूँ कि अब वक्त बदला है लेकिन अभी भी गुंजाइश है, बहुत सारे बदलाव लाने की जरूरत है और हर महिला को अपने ऊपर गौरव करना चाहिए कि वो एक महिला है, क्योंकि यहाँ पर भले ही पुरुषों को महिलाओं से कम समझा जाता हो, लेकिन कोई ऐसा वर्ग नहीं है, कोई ऐसा काम नहीं है जो आज के जमाने में पुरुष कर पा रहे हैं और महिलाएं उस काम में पीछे हों। हर एक फील्ड में, हर एक सेक्टर में महिलाएं बढ़ चढ़कर हिस्सा भी ले रही हैं और एक बहुत अच्छी परफॉर्मेंस के साथ आगे भी बढ़ रही हैं। तो आज गौरवान्वित महसूस करने का दिन है। आज ना सिर्फ जो है विधानसभा में किसान आंदोलन में और भी कई कार्यक्रम देश भर में आज देखने को मिलेंगे, दुनिया भर में देखने को मिलेंगे, जहां पर महिलाओं को सम्मान दिया जाएगा, महिलाओं को सम्मानित किया जाएगा। बस पूरे समाज को ये समझने की जरूरत है कि आज सिर्फ एक दिन ही महिलाओं को सम्मान नहीं, बल्कि हर एक दिन उन्हें वही सम्मान मिलना चाहिए जो सम्मान उन्हें आज मिलेगा। उस सम्मान की हर एक बेटी, हर एक महिला हकदार है।